तो हेलो फ्रेंड्स, इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर पाएंगे कि आपका जो आधार है वो आपके PAN card के साथ लिंक है कि नहीं है। तो पहले आपको वेबसाइट में जाना पड़ेगा, जैसे स्क्रीन पे आप देख रहे हैं income tax dot gov dot in, इस वेबसाइट में जाना है और पहले आप चेक कर लीजिए कि आपका जो PAN card है वो एक्टिव स्टेटस में है या फिर नहीं। तो वेरीफाई your PAN में क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद ये अभी यहाँ पे आपको अपना PAN card नंबर देना है, आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर देना है और ये एग्जैक्ट देना पड़ेगा आप जिस नंबर से रजिस्टर किए थे पहले। तो अगर बाई चांसली आपका जो नंबर है वो अलग देते हैं या फिर कुछ भी डिटेल्स अगर आप यहाँ पे गलत देते हैं तो जैसे दिखाएगा आपका कि PAN card एक्टिव है पर उनके रिकॉर्ड्स के साथ मैच नहीं कर रहा है। यहाँ पे आप कोई भी नंबर दे सकते हैं, लेकिन वही अगर मैच नहीं करता है फिर यहाँ पे PAN card is active but records are not same ऐसा दिखाएगा। यहाँ पे ये देने के बाद फिर कंटिन्यू में क्लिक कीजिएगा, फिर आपके जो मोबाइल है उसमें एक ओटीपी जाएगा। तो ये जो ओटीपी जाएगा उसको आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। ओटीपी देने के बाद यहाँ पे फिर वैलिडेट में क्लिक कीजिए। ये जैसे दिखा रहा है PAN is active and details are same as per PAN, तो ये ठीक शो कर रहा है। अगर यहाँ पे अगर आपका जैसे PAN card नंबर देते हैं करेक्ट, आपका नाम या फिर आपका जो मोबाइल नंबर हो या फिर डेट ऑफ बर्थ हो ये गलत देते हैं आप, तो क्या होगा, ये PAN is active दिखाएगा लेकिन आप डिटेल्स जो है वो are not same, are not matching ऐसा कुछ दिखाएगा आपको। फिर जैसे कि मैं स्टेटस जो आपका जानने के लिए क्या कीजिए, लिंक your link Aadhaar status में क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पे अभी आपको अपना PAN card नंबर देना है, PAN card नंबर और आधार कार्ड नंबर देना है। PAN card और आधार नंबर देने के बाद यहाँ पे व्यू लिंक Aadhaar status में क्लिक करना है, इसमें क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखा देगा जैसे कि आधार ऑलरेडी लिंक्ड है, that means आपका आधार और PAN card जो है वो ऑलरेडी लिंक्ड है। तो यहाँ से आप स्टेटस जान पाएंगे कि आपका आधार और PAN card का लिंक स्टेटस क्या है।